Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और टेस्टी सी रेसिपी लेकर आई हूँ। ये tinde ki sabji है। बहुत लोगों को टिंडा पसंद नहीं होता, लेकिन एक बार आप इस तरीके से बना कर देखिएगा, जिसे पसंद नहीं है वो भी उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनती है। ये देखिए कितनी टेस्टी लग रही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले friends एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। यहाँ मैंने 500 ग्राम ही टिंडे लिए हैं। यहाँ टिंडे मैंने छोटे साइज़ के लिए हैं। छोटे साइज़ के टिंडों में बीज नहीं होता है। आपके यहाँ पर इसे क्या कहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए टिंडों को मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसके आगे पीछे के जो टिप्स होते हैं उसे कट करके निकाल दिया है। अब हमें इसकी कटिंग देखिए कैसे करना है। इस तरीके से प्लस का साइन हम बनाएंगे। नाइफ़ को हम बहुत ज़्यादा अंदर तक नहीं करेंगे जिससे ये नीचे की तरफ से कट जाए। इस तरीके से सिर्फ हमें प्लस का साइन लगाना है। इस तरीके से देखिए मैं एक और करके दिखा रही हूँ आपको। बस इस तरीके से, ज़्यादा हमें नाइफ़ को अंदर तक नहीं डालना है, बस इतना हमें कट करना है। अब सभी टिंडों को हमें इसी तरीके से कट कर लेना है। यहाँ देखिए सभी टिंडे मैंने इस तरीके से कट कर लिए हैं। अब चलिए नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक खाली बाउल। टिंडों में भरने के लिए हम मसाला रेडी कर रहे हैं। सबसे पहले हम लेंगे वन टेबलस्पून जितना जिंजर गार्लिक का पेस्ट यानी अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर। इस तरीके से दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ। साथ ही एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। एक टेबलस्पून यहाँ मैं ज़ीरा डाल रही हूँ, आप जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे वन टेबलस्पून जितना रेड चिली पाउडर। ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है जिससे कलर और टेस्ट दोनों आ जाएगा। अब इसमें सबसे मेन इंग्रेडिएंट जिसके बिना ये रेसिपी नहीं बन सकती, ये है आमचूर पाउडर। यहाँ मैं दो छोटे चम्मच आमचूर पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप जितनी क्वांटिटी बनाएं उसके अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब साथ में मैं ऐड कर रही हूँ जो रेगुलर रेड चिली होती है जो घर में हम लोग यूज़ करते हैं, ये इस तरीके की मेरे पास मोटी कूटी हुई लाल मिर्च है, उसे ऐड करेंगे। यहाँ नमक अभी हम नहीं डालेंगे। नमक से पहले हम डालेंगे दो छोटी चम्मच सरसों तेल, या फिर इतना डाल सकते हैं जिससे ये मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए मैंने डाल दिया है। अब मसालों को ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको कम लगे तो थोड़ा और डाल सकते हैं। यहाँ इस तरीके से स्पून की हेल्प से हम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने सरसों तेल और मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक यहाँ पर मैं दो छोटी चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं।
चलिए नमक डाल देते हैं। friends, इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। इस तरीके से बना कर देखिएगा आप। जो लोग टिंडे नहीं खाते उनको भी बहुत पसंद आएगी और बहुत ही जल्दी बन जाती है। मसाले आप इसी तरीके से रेडी कीजिएगा और पसंद आए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए मसाला हमारा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। चलिए अब मसाला रेडी हो गया है तो मसाले को टिंडों में भर लेते हैं। इस तरीके से एक एक टिंडा लेंगे और इसे हल्का सा हाथों से प्रेस करेंगे। ये देखिए जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, हल्का हल्का सा अपने हाथों से प्रेस करना है और इसे थोड़ा थोड़ा सा मसाला हम अंदर डालेंगे। आप हाथों से भी इसे भर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सा मसाला हमें इसे अंदर की तरफ दबाते हुए भरना है। इस तरीके से बहुत ही आराम से भर जाती है ये। इस तरीके से हमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा मसाला अंदर की तरफ लगाते हुए भर देना है। ये देखिए इस तरीके से। चलिए मैं दूसरा भी आपको करके दिखाती हूँ। थोड़ा सा हमें इसे हाथों से इस तरीके से प्रेस करना है जिससे थोड़ी सी स्पेस मिल जाए और इस तरीके से हम अंदर की तरफ मसाला को प्रेस करके इसमें भर देंगे। आप इस जगह पे नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं जिससे मसाला थोड़ा अंदर तक चला जाए। चलिए मैं सभी टिंडे भर के रेडी कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने सभी टिंडों में मसाला भर लिया है। आप देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भर गया है। ये देखिए। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। यहाँ गैस पर मैंने एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों तेल। तेल को हमें अच्छे से हीट कर लेना है। जब भी आप सरसों का तेल यूज़ करें तो आप अच्छे से हीट करके ही यूज़ करें। साथ ही इसी बीच में मैंने प्याज को इस तरीके से थिन स्लाइस कर लिया है। ये दो मीडियम साइज़ के प्याज है। इसका यूज़ हम अभी नहीं करेंगे, मैं आपको रेसिपी में आगे दिखाऊंगी कब हमें प्याज का यूज़ करना है। अब चलिए तेल आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। अब एक एक करके हमें सभी टिंडों को डाल देना है। गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। इस पूरी कुकिंग को हम लो फ्लेम पर ही करेंगे। ये देखिए एक एक करके सभी टिंडे मैं डाल देती हूँ। सारे टिंडे यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं। अब हमें गैस की फ्लेम को लो ही रखते हुए इसे पकाएंगे और इसे ढक्कन लगा देते हैं जिससे टिंडे हमारी बहुत ही अच्छे से पक जाए। बीच बीच में हमें ढक्कन हटा के टिंडों को चेक करते रहना है। दो से तीन मिनट के बाद फिर से देखिए एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए टिंडों को हमें इस तरीके से स्पून की हेल्प से हल्का हल्का सा इसे हिला देना है। सेंटर में हीट ज़्यादा होती है तो इसलिए जो सेंटर में थे उन्हें थोड़ा साइड कर देंगे और साइड में जो है उन्हें सेंटर में कर देंगे, जिससे वो भी अच्छे से पक जाए। यहाँ पर टिंडे हमारे थोड़े से नरम हो गए हैं तो इस स्टेज पर हमने जो प्याज को पतला पतला स्लाइस करके रखा है उसे ऐड कर देंगे। इस तरीके से सिर्फ हमें ऊपर ऊपर से डाल देना है। अगर friends हम प्याज पहले डाल देते तो ये बहुत ही ज़्यादा जल जाता। अभी हम प्याज डालेंगे तो ये टिंडे के साथ बहुत ही अच्छे से पकेगा और टिंडों में भी बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। आप वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाली है ये रेसिपी। अब पूरे प्याज से हम टिंडों को इस तरीके से कवर कर देंगे। कवर करके हमें इसे ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट के बाद हम फिर से चेक करेंगे। चलिए मैं ढक्कन लगा देती हूँ और तीन से चार मिनट के बाद हम फिर से चेक कर लेते हैं। देखिए प्याज भी आप देख रहे होंगे कलर चेंज हो गया है और इसे हम फिर पहले की तरह ही थोड़ा-थोड़ा सा हिला देते हैं जिससे टिंडे अच्छे से पक जाए। टिंडों को हमें हल्के हाथ से हिलाना है। धीरे-धीरे स्पून से इस तरीके से करके हम हिला देंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो friends, इसलिए वीडियो को मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। टिंडे देखिए आप सिक्सटी परसेंट तक पक गए हैं। अब यहाँ पर हम एक काम करेंगे, कढ़ाई को रखेंगे साइड में और इसके बेस में हम लगाएंगे एक तवा। इससे हीट बैलेंस रहेगी और ज़्यादा हीट कढ़ाई में नहीं लगेगी। और ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट तक फिर से इसे कुक कर लेंगे, जिससे टिंडे में जो हीट है वो बहुत ही स्लो आएगी और टिंडा बहुत ही अच्छे से पकेगा और जलेगा नहीं। ये देखिए आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो गया है और प्याज भी बहुत ही अच्छे से गल गया है। इस तरीके से हम हल्के हाथों से फिर से इसे मिक्स कर देते हैं। यहाँ देखिए टिंडा बहुत ही अच्छे से हमारा पक गया है। और यहाँ इस स्टेज पर हम, अगर आपको पसंद है तो दो से तीन हरी मिर्च को आप बीच में से चीरा लगाकर आप डाल सकते हैं, जिससे ये टिंडे के साथ थोड़ा सा पक जाएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। देखिए मैंने डाल दिया है। अब साथ में मैं डालूंगी हाफ टेबल स्पून जितना गरम मसाला। गरम मसाला डाल देंगे, इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसे हल्के हाथों से थोड़ा-थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए सब्जी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो इस स्टेज पर हम डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी, हाथों से क्रश करके कसूरी मेथी को थोड़ा सा डाल देंगे। आप चाहे तो धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने कसूरी मेथी डाला है। अब चलिए सब्जी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। इसे बस इस तरीके से ढक्कन लगाकर गैस की फ्लेम को ऑफ कर दे और कुछ सेकंड बाद इसे सर्व करें। तो हमारी भरवा टिंडा की सब्ज़ी बनकर तैयार है। चलिए इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। friends, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.